सबको पैसे कमाने हैं, पर अपना नया बिजनेस शुरू करना इतना आसान नहीं है, क्योंकि कोई बिजनेस शुरू करने से पहले रिसर्च करना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि हमें पता है, मार्केट में बहुत कंपटीशन है। अगर बिजनेस नया शुरू करते हो तो हमें उस बिजनेस की स्मूथ वर्किंग और कंटिन्यूटी पर ध्यान देना ज़रूरी है। तो जैसे कि आपको पता है कि आज हम ऐसे बिजनेस के बारे में बात करने जा रहे हैं जो घर से कमाना शुरू कर सकते हो विथ लो इन्वेस्टमेंट। तो उसके पहले जिसने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब करे और बेल आइकन को प्रेस करे। तो आज हम food catering business के बारे में बात करेंगे। food catering business हम घर से शुरू कर सकते हैं विथ लो इन्वेस्टमेंट। तो कैटरिंग बिजनेस कोई भी शुरू कर सकता है जिससे अच्छी कुकिंग नॉलेज और अच्छा यम्मी खाना बनाना जानता हो। यह ऐसा बिजनेस है जो महिला या पुरुष कोई भी शुरू कर सकता है। इस बिजनेस में कोई उम्र की सीमा नहीं और कोई एजुकेशन की रिक्वायरमेंट नहीं होती। मार्केट रिसर्च। कोई भी बिजनेस शुरू करने से पहले थोड़ी मार्केट रिसर्च करना जरूरी है ताकि हम जान सके और बिजनेस को समझ सके। दूसरे बिजनेस जिनका वर्किंग अच्छा हो मार्केट में उन बिजनेस से आइडिया लेना ताकि उन स्ट्रेटेजी की एनालिसिस करे और उन पर वर्क कर और कुछ नया इम्प्लीमेंट कर सके और मार्केट में कुछ नया ला सके। Determine specialization in catering business. अगर कोई भी बिजनेस शुरू करते हो तो हमें एक ऐसा स्पेशलाइजेशन चूज करना चाहिए जिसमें हम अच्छा वर्क कर सके और अपने बिजनेस को दूसरों के बिजनेस से अलग बना सके। जैसे North Indian, South Indian, Italian, salad, Chinese speciality in particular cuisine. Also event जैसे birthday, marriage, corporate event, spiritual event और बहुत सारे जिन पे वर्क करने का पैशन प्लस इंटरेस्ट हो। Determine quantity and quality of food. तो स्टार्टिंग में उतना ही ऑर्डर लेना चाहिए जिस पर प्रॉपर वर्क और मैनेजमेंट हो। उतना ही हम ऑर्डर लेंगे जितना हम मैनेज कर सके ताकि खाना टेस्टी बनेगा, प्लस उसकी क्वालिटी मेंटेन भी होगी। As provider of catering service, one need to maintain quality, quantity and taste of food, क्योंकि यह बहुत जरूरी है। Determine costing of product. कोई भी बिजनेस में कोस्टिंग बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि costing attracts attention of the consumer. Costing ऐसी होनी चाहिए जो कंज्यूमर के पैसे की वैल्यू करे। कोस्टिंग में current rate, packaging cost, delivery charges, cost of food cooked, utility cost और दूसरे कोस्ट प्लस प्रॉफिट को ऐड करने के बाद हमें कॉस्ट ऑफ प्रोडक्ट मिलता है। तो हमें अपने टारगेट ऑडियंस और उनकी अफोर्डेबिलिटी को ध्यान रख के कॉस्ट को डिटरमाइन करना होगा। जो मार्केट में प्राइस चल रहा है उसको अपने प्राइस से कंपेयर करना और उसका जस्टिफिकेशन करना जरूरी है।
Decide attractive name for the business. जब भी हम अपने बिजनेस का नाम सोचेंगे तो ऐसा नाम सोचना चाहिए जो हटके, सबसे अलग हो, आसान हो, जो झटपट से याद रखा जाए। कंपनी का नाम ऐसा हो जिसका कुछ अस्तित्व हो, ऑल्सो ऐसा नाम जो मार्केट में यूनिक हो। उसके साथ बिजनेस का विजन एंड मिशन हो जो एक बिजनेस की छवि को दर्शाता है। Publicity and marketing strategy. Marketing एक अहम हिस्सा है जो अपने बिजनेस के लिए महत्वपूर्ण है। कैटरिंग कंपनी के लिए लोगो, बिजनेस कार्ड रेडी करना चाहिए जिससे लोगों को आइडिया मिले। सर्विस के रिलेटेड मार्केटिंग ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पे करना चाहिए क्योंकि आजकल लोग ऑफलाइन से भी आपके पास आए तो भी वो आपकी ऑनलाइन की इंक्वायरी करता ही है। तो लीड कहाँ से भी आए हमें अपना मार्केटिंग दोनों ऑनलाइन और ऑफलाइन से करना प्रॉफिटेबल रहेगा। एग्जीक्यूशन। जो भी प्लान सोचा है उन सब पर अमल होना यानी एग्जीक्यूशन होना जरूरी है। सबसे इम्पोर्टेंट कैटरिंग बिजनेस में ऑर्डर मिलना जरूरी है। शुरुआत में ऑर्डर मिलना बहुत मुश्किल है, तो ऑर्डर के लिए हमें अपने रिलेटिव, फ्रेंड्स और कोई वेल विशर जिनके घर में इवेंट होने वाला हो तो उनसे विथ बेस्ट प्राइसिंग पहले ऑर्डर ले लेना चाहिए। फिर जो पहला जो ऑर्डर है उससे इतना बढ़िया करना चाहिए कि जिन्होंने आपके कैटरिंग सर्विस का खाना खाया हो वो खुद आपके सर्विस की तारीफ और चार लोगों से करे, यानी वर्ड ऑफ माउथ मार्केटिंग करे, which is one of the best way of marketing. याद रखना कि सब सही से प्लान किया हो तो इम्पोर्टेंट है उस पर proper execution. Advantage of catering business. इस बिजनेस को शुरू करने के लिए कोई क्वालिफिकेशन की रिक्वायरमेंट नहीं होती। बहुत कम इन्वेस्टमेंट से बिजनेस को शुरू करा जा सकता है। घर से बिजनेस शुरू किया जा सकता है। इस बिजनेस में बहुत सारी अर्निंग है जो इंडिविजुअल कमा सकता है। यह बिजनेस स्केलेबल है विथ लॉट्स ऑफ स्कोप। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें।